हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एच्चू किसनल चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टेडी करेंगे SBL, Nixo Seed Serum and Tablets के बारे में तो हम सिखेंगे उसके बेजिक यूज के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल केंडिसंस में ये मेडिकेशन को यूज किया जाता है साथ ही जानेंगे उसके डूस के बारे में किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है और जानेंगे उसके साड़ इफेक्स के बारे में साड़ इफेक्स, वर्निंग, सभी के बारे में डीटेल में सिखेंगे फार्मारोक्स की आप उपर तो दवायों की जो जानकर ही आपको मिलेगी वो भी सरल बासा में तो डाउनलोड करिए एफ और एकसेस करिए ये कोर्स फार्मारोक्स की आप उपर तो स्टड़ी मटरियल, टेस्स सीरीज एन वीडियो लेक्चर के लिए एप डाउनलोड करें कि जो एंड्रोड एफ है गूगल प्ले स्टोर पे एपल आइफोन या पन एप स्टोर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी तो आप समझते हैं SBL, Nixo Seed, Syrup and Tablets के बारे में तो यह जो है हो एक होमियोपिथिक मेडिसिन है तो यह पर उसके मैनिफेक्चर के भी डिटेल है कि SBL लिखा हुआ है कि जो उसके मैनिफेक्चर है कि जो होमियोपिथिक मेडिसिन है कि वल्ड क्लास होमियोपिथि कहा जाता है एंड यह मेडिकेशन्स खासकर हाइपर एसेडिटी एन स्टमक इंडिजेशन जिसे कंडिशन को ट्रीट करने के लिए यूज किया जाता है उसके कंटेनर के उपर भी आप देखोगे कि नेक्सो सीड के यह जो टाबलेट से तो यहाँ पर इंडिकेशन्स लिखे हुए कि हाइपर एसेडिटी एन इन डाइजेशन में यह मेडिकेशन यूस किया जाता है और यह उसके टाबलेट का बॉक्स है तो इसके जो मेनुफेक्चर SBL है तो SBL जो है वक लीडिंग होमियोपेथिक मेडिसिन मैनुफेक्चरिंग कंपनी है कि जो उसका हेड़ क्वार्टर सम देखे तो न्यू दली के अंदर है और यह बहुत साले अलग-अलग रेंच की वर्ल्ड क्लास होमियोपेथिक मेडिसिन जो है वो मैनुफेक्चर करता है तो कुछ और जानते है SBL के बारे में तो यहाँ पे उनका कंपनी का लोगो आप देख सकते है कि SBL की वर्ल्ड क्लास होमियोपेथि और SBL का जो फुल फॉर्म होता है सार्दा, बॉयरोन लेबोरिटरीज जो उसका फुल फॉर्म होता है जिसका हेड़िकवर्टर स्नुथ एल्ली में है और एक्टिविटीज जो है वो कंपनी की स्टार्ट हुई थी 1983 के अंदर तो काफे फुरानी फाव और ये कंपनी है कि जो होमियोपेथिक मेडिसिन्स को मैनुफेक्चर करता है तो ये जितने भी अलग-अलग होमियोपेथिक मेडिसिन्स है कि उनके जिनेरिक वर्गर्जन्स होते है single remedy उनके combinations कि जो अलग-अलग disease and disorders को treat करने के लिए use की जाती है तो content के बारे में समझे कि जो SBL ने जो Nixosid syrup बनाया है साथो साथ Nixosid के tablet भी है कि जो कोई person tablet नहीं ले पाता तो उनके लिए syrup भी available है और syrup जिसको नहीं use करने तो उनके लिए tablet भी है तो आप दोनों में से कोई भी use कर सकते तो उसके content के बारे में समझे के कौन से ingredient है तो ये जो आप देख रहे है herbal ingredient वो है नेत्रम फॉस्पोरिकम तो नेत्रम फॉस्पोरिकम जो है उसके अंदर एक add है second हम देखे तो कार्बो वेजट है जो कहा जाता है ये भी उसके अंदर add है तीसरा ingredient हम देखे तो वो है lycopodium और चौथा ingredient है यहाँ पे जो आप देख रहे है वो है रोबिना स्यूडो के किया तो ये चार main ऐसे ingredient है कि जो homeopathic medicines कही जाती है जो nixos seed syrup के अंदर या फिर उसके tablet के अंदर as a main content जो है वो add किया गए कि जो हम active pharmaceutical ingredient कहेते है या फिर जो main दवाई कहेते है medicine तो ये चार herbal homeopathic दवाई या ये combination के अंदर available है कि जो nixos seed तो उसका brand name है बट ये चार जो है उसके अंदर रहे main medication से कि जो आपको stomach in digestion या फिर hyperdacity के अंदर जो है वो काफी relief देते हैं तो उसके basic use समझे तो आप कौन से अलग-अलग medical condition में उसको use कर सकते हैं तो जब खाना खाने के बाद अथवा तो पेट खाली रहने से जब पेट के बीच में जो दर्ध होता है कि यहाँ पे आप देखो कि पेट समझे कि आपका खाली है या फिर खाना खाने के बाद यहाँ पे आपको पेट के अंदर center में जो दर्ध होता है पेट के बीच में जो दर्ध होता है उसके इलाज में यह आप use कर सकते हैं सेकंड आपको पेट में जो है वो जलन हो रही है कि इस तरह से हार्ट बंड जैसे आपको फिल हो रहा है फिर अमलता मैसुस करना अमलता जिसको हम कहते है एसीडिटी कि एसीडिटी जैसे आपको फिल होता है कि एसीडिटी मतलब कि एसीड जो है वो इंक्रीज हो रहा है इसा बाद vomiting भी हो जाती है फिर पैट और सीने में जलन महिसूस होना कि आपको सीने में भी जलन जो है वो महिसूस होगी पैट में भी जलन महिसूस होगी रदय में जलन जैसा महिसूस होता है और खटी डाकार आना तो यह सब अलग अलग सिम्टम्स जो है जब आपके जी आई ट्रेक के रिलेटेड डेवलप होते हैं जो हमारा पाचन तंत्र है तो पाचन तंत्र से जुड़ी यह सब जो समस्याय होती है तो उसके इलाज के अंदर या फिर उसको प्रिवेंट करने के और उसके करन क्या होता कि कई बार आपकी एपेटाइट लॉस हो जाती है मतलब कि खाना खाने का मन नहीं होता भूख कई बार कम हो जाती है ऐसा फिल होता है या फिर भूख हो तो भी आप खाने का एवोइड करते है ऐसीडिटी के करन तो यह प्राब्लम में यूज उसकी दिया जाता है फिर burning stomach कि stomach के अंदर जो है वो burning हो रही है कुछ जलन हो रहा है ऐसा आपको feel होता है फिर उसी के करण abdominal pain भी होता है कि यहाँ पे stomach का जो area है वहाँ पे आपको दर्ध होता है काफी hyper acidity हो जाती कि काफी excessive acid आपके body के अदर produce उने लगता है स्टमक इंडाइजेशन की तकलीफ, हार्ट बंच जैसे हम कहते है सौर इरेक्टेशन, मतलब की जो खटी डाकारे आना जो हम कहते है वामिटिंग जैसा होना, ब्लोटिंग, मतलब की पेट फूल जाना यहाँ पर आप देखो कि आपका जो स्टमक का इरिया है, वहाँ पर गैस के करन आपको ऐसा फिल होता है कि ब्लोटिंग जैसा हो रहा है पेट फूल गाया है आपका, और फ्लैटूलन्स जैसा भी आप फिल करते हैं, गैस्टराइटीस जैसा कंडिशन और गैस्टिक अलसर या फिर पैप्टिक अलसर gastritis मतलब कि आपको सुजन जैसे देखने को मिल रही है आपके स्टमक के अंदर या फिर वहाँ पे ulcer जैसे condition फॉर्म हुई है तो ये सभी के जो symptoms होते है या फिर उसके इलाज में भी ये nixosid के syrup as well as tablet जो है वो use किये जाते है अब समझते कि ये medications कैसे use की जाती है तो जब आप ये medicines purchase करते तो जो nixosid का जो container होता है उसी के उपर ये direction आपको लिखे हुए मिलेगी कि इसके indications भी लिखें मतलब कि कहां पे आप use करोगे कि sore irritations मतलब कि खट्टी डखा रहाना heartburn मतलब कि सीने में जलन होना heaviness जैसा feel होना, flatulence, hyper acidity सब भी में और doses भी लिखा है कि 5 ml 4 times a day मतलब कि 5 ml जितना आप लेगे adult के अंदर कि 5 ml जितना जो है वो आप ले सकते है 4 times इने दे के दिन में 4 बार कि आप सूबा ले सकते है फिर afternoon में ले सकते है उसके बाद आप evening में भी ले सकते है और night में तो 4-4 समय, 4 times जो है वो आप दिन में ले सकते है और हर time जो है वो 5 ml जितना आप लेजिए तो maximum आप एक दिन में ये medication जो है वो 20 ml जितना ले सकते हैं पांच एमेल जितना आप साम को लेते हैं और पांच एमेल रात को सोते समय इस तरह से 20 एमेल जितना आप जो है वो लेंगे बट खास दियान यह रखना है कि ऐसा नहीं करना है कि दिन में एक ही बार 20 एमेल ले आप और बागे के समय ना ले तो उसकी कोई आपको प्रॉपर ए अच्छी एफेक्ट के लिए 4 ٹाइम इसको लेना सही से जरूर है विकोज यह प्रॉपर जो है उसका डोस है तो यह हुगा एडल्ट डोस Children's के बारे में जाने तो उससे Half कर देना है कि जो Adult dose समझे कि 5 ml है तो उससे Half 2.5 ml जितना आप जो है वो Children को दे सकते हैं और उनके लिए दिन में पूरा dose हो जाएगा 10 ml तो Maximum उनके लिए हो जाए Adult के लिए 20 ml पर डे जबकि जो Children's से उनके लिए हो गाया 10 ml जितना एक दिन के अंदर तो इस तरह से उसका dose है सीरप के बारे में अब समझे कि आपको सीरप suitable नहीं है और आप उसके टाबलेट लेते हैं तो टाबलेट का एडर्ट डोस हम समझे तो दो टाबलेट लेनी होती है दिन में चार बार कि 4 टाइम से डे और हर बार आपको लेनी है दो टाबलेट तो जैसे अभी हमने बात कि कि morning afternoon evening and night के समय तो हर टाइम आपको दो टाबलेट जो है वो उसके लेनी होते है तो इस तरह से proper जो है उसका डोस बंदे के maximum दिन में जो है वो आप 8 जितनी टाबलेट जो है इसकी खा सकते है अब समझे कि acute condition से मतलब की और ज्यादा condition ज्यादा खराब है ज्यादा ऐसी डेटे जैसा फिल होता है ज्यादा ऐसी गंभीर परिस्तिती है तो उस वक्त आप 2-3 गंटे के time interway पर दो टाबलेट जो है वो ले सकते है कि 3 गंटा जितना हुआ तो दो टाबलेट ले ले फिर से 3 गंटे के बाद दूसरी दो टाबलेट ले ले तो उस तरह से आप समझे कि गंभीर परिस्तिती में 2-3 गंटे के time interval पर भी ले सकते है और normal condition है तो at least 6 अवर के time difference में 2 टाबलेट जो है वो लेनी चाहिए कि जिस टाबलेट पर आप first दो टाबलेट लेते हैं तो second दो टाबलेट के बीच में at least 6 अवर का जो है वो difference होना चाहिए तो tablet 1 और first dose उसका second dose, third और ये fourth dose तो सभी के बीच में ये जो gap जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए at least 6 अवर की कि जिससे आप 24 hours के अंदर total जो है उसके 4 dose जो हो ले पाए तो इस तरह से proper dose जो हो उसका आपको समझ कर लेना होता है आगे समझे उसके children's के लिए तो चिल्डरन्स के लिए जो हाफ कर देना है adult dose से तो proper dose के हाफ मनलब कि दो टेबलेट चार टाइम ले आज़ते है adult के अंदर तो यहाँ पे one टेबलेट दी जाती है दिन में four times तो इस तरह से हो जाएगा चिल्डरन्स का dose बट चिल्डरन्स के अंदर भी same condition proper आपको maintain करना है six hour का gap between the two dose की दो दोस के बीच में हमेशा 6 गंटे का difference रेखना चाहिए यह medication को लेते समये अब समझते हैं उसके side effect के क्या इसके कोई side effect है तो उसका answer है no no side effects यह एक homeopathic medication है और उसके अंदर जो herbal ingredients है उसके कोई side effect आपके body पे नहीं है safe medication है with no any toxicity on body कि इसके आपके body पर कोई ऐसे गंबिर या फिर विपरित असर है नहीं होती जैसे कि हम antacid medication समझते हैं कि जो H2 blockers का हम सीखा था कि वो भी acidity, hypersacidity में वगेरा में यूज होते है proton pump inhibitors के बारे में भी हमने सीखे था तो उन सब medications के side effects वगेरा रहती है but यह जो remedy है यह जो medication है वो herbal होने के काराण उसके कोई side effect develop नहीं होते और safe है use के लिए जब आपको gastric problems है कि जो अभी हमने discuss कि बढ़ एक चीस दियान रख्याओ कि कभी भी higher dose में के use ना करे कि जो अभी मैंने आपका dose सही से समझाया उसी dose में लेनी चाहिए because कोई भी चीज जब high dose में हो जाती है तो उसके कराण कोई ने कोई complications होती है कि चाहे उसकी notice होई ऐसी कोई side effect ना हो बड़ समझो कि आप उसका miss use कर लेते हैं जितनी मात्रा में लेनी है उससे अधिक मात्रा में लेनी है तो जरूर आपको कुछ ने कुछ complications होगे so always use the proper dose to avoid the side effect of medicine किसी भी medication को use करे तो हमेशा उसके proper dose को ही सिल्यक करे कि जिससे कोई side effects जो है वो के ppt and pdfs को access करे फार्मरोक्स के आपके उपर medicines के course के अंदर की जहापे आप उनके basic use के बारे में सिखेंगे dose क्या होता है side effects वगेरा और कौन से अलग-अलग warnings रहती है वो medication को use करने पर साथी उनके pdf आपको access करने को मिलेंगे ppt file video lecture और price तो है वो काफी affordable है तो अभी download करें आप फार्मरोक्स और access करें ये course को query हो तो ये number वे whatsapp करके आप solve कर सकते है link आपको description box में मिल जाएगी so good luck and all the best